अगर आप गोल्ड में शॉर्ट टर्म के लिए ट्रेडिंग करते हो और नहीं जानते कहां पर बाइंग करना चाहिए, कहां पर सेलिंग करना चाहिए और क्या स्टॉप लॉस होना चाहिए और क्या टारगेट रहेगा, तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। नमस्कार दोस्तों, मैं अनिल आप सबका आपके अपने YouTube channel technical trading में बहुत स्वागत करता हूं। आज तारीख है 12 अगस्त 2023, टाइम हो रहा है रात के एक बज के चौंतीस मिनट और आज दिन है Saturday. फ्रेंड्स, हमने लास्ट वीडियो में बात की थी गोल्ड की, जिसका टारगेट अचीव हो गया है और आपने इस लेवल्स पे ट्रेडिंग की होगी तो आपने अच्छी खासी अर्निंग जनरेट की होगी। फ्रेंड्स, आप अगर इस वीडियो को देखना चाहते हो तो आप हमारी वीडियो लिस्ट में जाके देख सकते हो। फ्रेंड्स, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट, अगर आप इस चैनल पे फर्स्ट टाइम विजिट कर रहे हो तो इस चैनल को सब्सक्राइब और लाइक जरूर कर लेना ताकि आने वाली वीडियो की लेटेस्ट अपडेट आपको लगातार मिलती रहे। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम आपको जो लेवल्स प्रोवाइड करते हैं इसकी मार्केट अक्सर रिस्पेक्ट करता है, तो हो सके तो इन लेवल्स को नोट डाउन करके रखें ताकि इन लेवल्स से आपकी ट्रेडिंग में हेल्प हो सके। फ्रेंड्स, आपसे रिक्वेस्ट है इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें क्योंकि आधा अधूरा ज्ञान बहुत डेंजरस हो सकता है। आज बात करेंगे गोल्ड की, जिसका कॉन्ट्रैक्ट है करंट ट्रेडिंग प्राइस का। गोल्ड जिसका करंट प्राइस अभी चल रहा है लगभग अट्ठावन हजार नौ सौ छह रुपये के आसपास और इसका लेटेस्ट हाई पोस्ट हुआ है इकसठ हजार आठ सौ पचास रुपये और इसका लेटेस्ट लो पोस्ट हुआ है सत्तावन हजार चार सौ रुपये। फंडामेंटल व्यू की बात की जाए तो घटती बढ़ती हुई ब्याज दरें और चाइना की ओर से डिमांड और सप्लाई, जियोपॉलिटिकल टेंशन और डॉलर इंडेक्स में उतार चढ़ाव और न्यूज, इन सारी बातों का असर गोल्ड के ऊपर देखने को मिल सकता है। इंपोर्टेंट सपोर्ट की बात की जाए तो सपोर्ट यानी ऐसे लेवल्स जहां से प्राइस ऊपर की तरफ जा सकता है। पहला सपोर्ट अट्ठावन हजार सात सौ उन्नीस रुपये, दूसरा सपोर्ट अट्ठावन हजार पाँच सौ सत्तावन रुपये और तीसरा सपोर्ट अट्ठावन हजार तीन सौ उनतीस रुपये के आसपास दिखाई दे रहा है। अगर प्राइस इन सपोर्ट को तोड़ के नीचे की तरफ ब्रेकआउट देता है और सस्टेन रहता है तो बाजार में आपको और भी मंदी देखने को मिल सकती है। इस बात का ध्यान जरूर रखें। अगर ऐसा होता है तो यही सपोर्ट बाद में रेजिस्टेंस का काम करेंगे। इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस की बात की जाए तो रेजिस्टेंस यानी ऐसे लेवल्स जहां से प्राइस नीचे की तरफ आ सकता है। पहला रेजिस्टेंस 59,031 रुपीस, दूसरा रेजिस्टेंस 59,233 रुपीस और तीसरा रेजिस्टेंस उनसठ हजार चार सौ चौदह रुपये के आसपास दिखाई दे रहा है। अगर प्राइस इन रेजिस्टेंस को तोड़ के ऊपर की तरफ ब्रेकआउट देता है और सस्टेन रहता है तो बाजार में और भी तेजी देखने को मिल सकती है।
इस बात का ध्यान जरूर रखें। अगर ऐसा होता है तो यही रेजिस्टेंस बाद में सपोर्ट का काम करेंगे। वेरी लॉन्ग टर्म यानी मंथली चार्ट पे ट्रेंड की बात की जाए तो ट्रेंड पॉजिटिव दिखाई दे रहा है। लॉन्ग टर्म यानी वीकली चार्ट पे ट्रेंड की बात की जाए तो ट्रेंड नेगेटिव दिखाई दे रहा है। शॉर्ट टर्म यानी डेली चार्ट पे ट्रेंड की बात की जाए तो ट्रेंड नेगेटिव दिखाई दे रहा है। तो करना क्या चाहिए, आइए देखते हैं। इससे पहले फ्रेंड्स, आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब जरूर कर लेना और अगर यह वीडियो पसंद आती है तो एक प्यारा सा लाइक भी जरूर कर लेना। फ्रेंड्स, जो बाय करना चाहते हैं उनके लिए सलाह रहेगी, ट्रेडिंग अवॉइड की स्ट्रेटजी अपनाएं। फिलहाल बाजार अभी नेगेटिव दिखाई दे रहा है। करंट प्राइस पर बाय साइड का रिस्क रिवॉर्ड रेशियो देखें तो रिस्क एक सौ सतासी रुपये और रिवॉर्ड एक सौ पच्चीस रुपये के हिसाब से रिस्क रिवॉर्ड रेशियो दिखाई दे रहा है। अगर आप बाइंग करना चाहते हैं तो बाइंग लेवल जो है करंट प्राइस अट्ठावन हजार नौ सौ छह रुपये से एक सौ सतासी रुपये नीचे यानी अट्ठावन हजार सात सौ उन्नीस रुपये के आसपास बाइंग करें। टारगेट रहेगा उनसठ हजार इकतीस रुपये। अगर यह टारगेट अचीव होता है तो सेकंड टारगेट रहेगा उनसठ हजार दो सौ तैंतीस रुपये और इसके लिए स्टॉप लॉस रहेगा अट्ठावन हजार पाँच सौ बहत्तर रुपये। और फ्रेंड्स, स्टॉप लॉस जरूर लगाए। बिना स्टॉप लॉस के ट्रेड करना बहुत डेंजरस हो सकता है। अगर आपने टॉप लेवल पे ऑलरेडी बाय किया है तो आपकी टोटल क्वांटिटी में से तीस प्रतिशत क्वांटिटी अट्ठावन हजार सात सौ उन्नीस रुपये के आसपास एवरेज करें। अगर बाजार इससे भी नीचे चला जाता है तो आप अट्ठावन हजार पाँच सौ सत्तावन रुपये के आसपास तीस प्रतिशत क्वांटिटी एवरेज करें। फ्रेंड्स, एवरेजिंग करने के लिए ट्रेंड का आपके फेवर में होना बहुत जरूरी होता है। और लॉन्ग टर्म यानी वीकली चार्ट पर ट्रेंड की बात की जाए तो ट्रेंड नेगेटिव दिखाई दे रहा है, इस बात का भी ध्यान जरूर रखें। जो सेलर है उनके लिए सलाह रहेगी, सेल ऑन राइज की स्ट्रेटजी अपनाएं। फिलहाल बाजार अभी नेगेटिव दिखाई दे रहा है। करंट प्राइस पर सेल साइड का रिस्क रिवॉर्ड रेशियो देखें तो रिस्क एक सौ पच्चीस रुपये का दिख रहा है और रिवॉर्ड एक सौ सतासी के हिसाब से रिस्क रिवॉर्ड रेशियो दिखाई दे रहा है। अगर आप सेलिंग करना चाहते हैं तो सेलिंग लेवल जो है करंट प्राइस अट्ठावन हजार नौ सौ छह रुपये से एक सौ पच्चीस रुपये ऊपर यानी उनसठ हजार इकतीस रुपये के आसपास सेलिंग करें। टारगेट रहेगा अट्ठावन हजार सात सौ उन्नीस रुपये। अगर यह टारगेट अचीव होता है तो सेकंड टारगेट रहेगा अट्ठावन हजार पाँच सौ सत्तावन रुपये और इसके लिए स्टॉप लॉस रहेगा उनसठ हजार एक सौ उन्यासी रुपये। और फ्रेंड्स, स्टॉप लॉस जरूर लगाए। बिना स्टॉप लॉस के ट्रेड करना बहुत डेंजरस हो सकता है। अगर आपने लोअर लेवल पे ऑलरेडी सेल किया है तो आपकी टोटल क्वांटिटी में से तीस प्रतिशत क्वांटिटी उनसठ हजार इकतीस रुपये के आसपास एवरेज करें। अगर बाजार इससे भी ऊपर चला जाता है तो आप उनसठ हजार दो सौ तैंतीस रुपये के आस पास तीस प्रतिशत क्वांटिटी एवरेज करें। जैसे कि हमने पहले भी बताया, एवरेजिंग करने के लिए ट्रेंड का आपके फेवर में होना बहुत जरूरी होता है। और लॉन्ग टर्म यानी वीकली चार्ट पर ट्रेंड की बात की जाए तो ट्रेंड नेगेटिव दिखाई दे रहा है, इस बात का भी ध्यान जरूर रखें। अभी के लिए ओवरऑल ट्रेंड नेगेटिव रहेगा। सेल ऑन राइज करके चले, लेकिन स्ट्रीक स्टॉप लॉस के साथ। आने वाले दिनों में सेल साइड टारगेट अट्ठावन हजार सात सौ उन्नीस रुपये और fifty eight thousand five hundred fifty seven rupees के आसपास देखने को मिलेंगे। फ्रेंड्स, अगर आप इन लेवल्स पे ट्रेड करना चाहते हो तो आपके फाइनेंशियल एक्सपर्ट की राय जरूर लें, ताकि आपको कोई बड़ा नुकसान ना हो और इस फाइनेंशियल मार्केट में सही गलत की समझ जरूर रखें और आपके प्रॉफिट एंड लॉस की जिम्मेदारी खुद ही ले और अपना मनी मैनेजमेंट और रिस्क रिवॉर्ड रेशियो अच्छे से मेंटेन करें। अपनी ट्रेडिंग में बैक टेस्टिंग या पेपर ट्रेडिंग जरूर करें, उसके बाद ही ट्रेडिंग करें। अगर आपका कोई सवाल हो या कोई राय हो तो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। और आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब और लाइक जरूर करें। साथ में घंटी के बेल आइकॉन को ऑल पे सेट करना न भूलें, ताकि आने वाली वीडियो की लेटेस्ट अपडेट आपको लगातार मिलती रहे। धन्यवाद।